हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाइगन के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के बारे में। चलिए बच्चों देखते हैं। प्रत्येक प्रकाश स्रोत से प्रकाश तरंगाग्रों के रूप में चलता है। प्रकाश स्रोत से निकलने वाला प्रकाश तरंगाग्रों के रूप में बढ़ रहा है बच्चों, ये हमने प्रीवियस वीडियो में बात की। सपोज that यहां पर ये हमारा एक प्रकाश स्रोत है, इससे प्रकाश सभी संभव दिशाओं में जाएगा। वहां पर हम कुछ एक ऐसे पॉइंट नोट करते हैं जो किसी टी टाइम पर क्या कर रहे हैं, समान कला में, टी टाइम पर वो समान कला में क्या कर रहे हैं बच्चों, कंपन कर रहे हैं। और अगर अब हम इन सभी कणों को मिला दें, इन सभी बिंदुओं को मिला दें, तो इससे जो बनने वाला पृष्ठ होगा बच्चों, ये, ये सारा का सारा क्या कहलाएगा आपका, तरंगाग्र कहलाएगा। और अब हम क्या बात कर रहे हैं कि प्रत्येक प्रकाश स्रोत से प्रकाश किसके रूप में चल रहा है बच्चों, तरंगाग्र के रूप में चल रहा है। तरंगाग्र के रूप में चलने का अर्थ यह है बच्चों, हमने देखो प्रीवियस वीडियो में बात की थी ना, कोई भी प्रकाश से अलग अलग तरंगाग्र बन रही है, जैसे पाई बाई टू पर, पाई पर, three pi by two, two pi पर, ऐसे तरंगाग्र पर तरंगाग्र, यूं इस तरीके से तरंगाग्र तरंगाग्र ये चलते जाते हैं। और इन्होंने हमें अब क्या बताया है हाइगेंस ने, हाइगेंस ये बता रहा है कि इन्हें प्राथमिक तरंगाग्र कहते हैं। ये प्रकाश स्रोत है और इसके अंदर ये जो बन रहा है बच्चों, इसे हमने क्या नाम दिया है, प्राथमिक तरंगाग्र। इस तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु एक द्वितीयक विक्षोभ का नवीन स्रोत है, अर्थात प्राथमिक तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु एक द्वितीयक प्रकाश स्रोत की भांति व्यवहार करता है। अब हाइगेन क्या बता रहा है हमें, हाइगेन कह रहा है कि इस प्रकाश स्रोत से जो तरंगाग्र बना है, जिसे इसने नाम दिया कौन सा तरंगाग्र, प्राथमिक तरंगाग्र, प्राथमिक तरंगाग्र। तो अब हाइगेंस क्या बता रहा है कि ये जो प्राथमिक तरंगाग्र है ना, इसका जो हर एक बिंदु है, हर एक बिंदु जो है ना, वो किसके रूप में काम करेगा बच्चों, वो एक द्वितीयक प्रकाश स्रोत के रूप में काम करेगा। मतलब यहां पर भी तरंगाग्र के प्रत्येक बिंदु एक द्वितीयक विक्षोभ का नवीन स्रोत होगा। मतलब यहां पर भी डिस्टर्बेंस आएगी, यहां पर भी विक्षोभ होगा। विक्षोभ होने का मतलब कि यहां पर, यहां से भी तरंगे निकलेगी। जिस तरीके से यहां से तरंगे निकली थी उसी तरीके से यहां से भी तरंगे निकलेगी। और इस प्रकाश स्रोत से क्या होता है, इस प्रकाश स्रोत से द्वितीयक तरंगिकाएं उत्सर्जित होती है।
ये जो प्रकाश द्वितीयक आपका ये जो प्रकाश स्रोत है ना, द्वितीयक प्रकाश स्रोत बच्चों, इससे क्या निकलेगी, इससे तरंगिकाएं निकलेगी जो प्रकाश की गति से गति करने वाली है। ठीक है, कैसे बच्चों, कुछ इस तरीके से, इस तरीके से यहां से तरंगिकाएं निकलेगी, इस तरीके से यहां से तरंगिकाएं निकलेगी, इस तरीके से यहां से तरंगिकाएं, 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 इस तरीके से बच्चों बहुत सी तरंगिकाएं निकलेगी यहां से। चीजों को समझिए आप। और अब इन्होंने क्या नाम दिया कि ये जो चीजें हैं ना, ये वाली जो, ये वाली जो चीजें हैं ना बच्चों, इनको क्या नाम दिया है, ये है द्वितीयक तरंगिकाएं, द्वितीयक तरंगिकाएं, द्वितीयक तरंगिकाएं। ये प्रकाश स्रोत है, प्रकाश स्रोत से प्रकाश किसके रूप में निकला, तरंगाग्र के रूप में निकला, और उसे हमने क्या नाम दिया, प्राथमिक तरंगाग्र। ये सारा का सारा प्राथमिक तरंगाग्र है, और प्राथमिक तरंगाग्र का हर एक बिंदु है वो किसके रूप में कार्य कर रहा है, वो द्वितीयक प्रकाश स्रोत के रूप में कार्य कर रहा है। और द्वितीयक प्रकाश स्रोत से प्रकाश किसके रूप में निकलता है, तरंगिकाओं के रूप में निकलता है, और ये तरंगिकाएं प्रकाश की गति से गति करती है। और बच्चों कुछ देखो, प्रकाश स्रोत है ना, ये द्वितीयक प्रकाश स्रोत को मैं यहां ड्रॉ कर रहा हूं। अगर ये प्रकाश स्रोत है तो ये भी क्या करेगी बच्चों, सभी दिशाओं में फैलेगा। तो कुछ इस तरीके से यहां पर ये जो चीज बन रही है ना, इसको क्या नाम दिया है इसने, इसको नाम दिया है द्वितीयक तरंगिकाएं। और इन द्वितीयक तरंगिकाओं का एनवलोपी पृष्ठ द्वितीयक तरंगाग्र कहलाता है। अगर बच्चों हम इन द्वितीयक तरंगिकाओं के लिए एक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा खींचे, मतलब कुछ इस तरीके से, यहां से यहां से, हर एक के लिए, हर एक के लिए बच्चों, हर एक के लिए अगर मैं एक स्पर्श रेखा खींचता हूं तो ये जो चीज बनी है ना बच्चों, ये वाला जो ए बी है, ये चीज क्या कहलाती है बच्चों, ये कहलाएगा आपका द्वितीयक तरंगाग्र। ये क्या कहलाएगा, द्वितीयक तरंगाग्र। ये द्वितीयक तरंगाग्र होगा। चीजों को समझना आप, कोई भी प्रकाश स्रोत है उससे प्रकाश तरंगाग्र के रूप में निकलता है और इसे हम प्राथमिक तरंगाग्र कहते हैं। प्राथमिक तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु द्वितीयक प्रकाश स्रोत की भांति व्यवहार करता है, या फिर यूं कहूं कि प्राथमिक तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु द्वितीयक विक्षोभ का नवीन स्रोत है। वहां से डिस्टर्बेंस हो सकती है, वहां से वेव निकल सकती है, और वहां से जो वेव निकल रही है ना, वो क्या बनाती है, वो द्वितीयक तरंगिकाएं उत्सर्जित करती है, वो द्वितीयक तरंगिकाएं बनाती है। और ये द्वितीयक तरंगिकाएं ये वाले गोले हैं बच्चों, ये छोटे छोटे वाले जो स्पेयर है ना, वो सारे के सारे द्वितीयक तरंगिकाएं हैं। अगर इन द्वितीयक तरंगिकाओं के लिए एक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा खींच दूं, मतलब कि यहां वाले कणों के लिए, यहां वाले कणों के लिए, सारों के लिए मैं क्या करूं, एक कॉमन स्पर्श रेखा खींच दूं, तो वो किसका काम करेगी, वो कहलाएगी द्वितीयक तरंगाग्र, वो द्वितीयक तरंगाग्र कहलाएगी बच्चों। इस हिसाब से तो ये तो बातें हम, हमें किसने बताई, ये बातें हमें हाइगेंस ने बता दी, यहां तक रूल कंप्लीट कर दिया हाइगेंस ने अपना। लेकिन इतना पढ़ने के बाद में लोगों ने यह पूछा कि हाइगेंस सर, अगर ये द्वितीयक तरंगाग्र है, अगर ये द्वितीयक तरंगाग्र है, इसके हिसाब से तो जो पश्च भाग है, पीछे वाला भाग है, उसके अंदर भी क्या होना चाहिए, एक तरंगाग्र बनना चाहिए। उसके अंदर भी क्या बनना चाहिए, एक तरंगाग्र बनना चाहिए। ये वाला जो अब मैं बना रहा हूं ए डैश बी डैश, ये भी तो होना चाहिए। तो यहां पर आकर के हाइगेंस का जो रूल था ना, वो हाइगेंस ने इसका जवाब भी दिया। हाइगेंस क्या बोलते हैं, उन्होंने बताया कि हाइगेंस ने तर्क प्रस्तुत किया कि आगे की दिशाओं में द्वितीयक तरंगिकाओं का आयाम अधिकतम होता है और पीछे की दिशाओं में इनका आयाम न्यूनतम होता है। और इस हिसाब से उन्होंने पश्च तरंगों को मतलब यह मान लिया कि वो अनुपस्थिति रहती है। हाइगेंस ने यह बात बताई, लेकिन यह तर्कपूर्ण और संतोषजनक बात नहीं थी बच्चों। तो मतलब हम ये नहीं मान सकते कि ये जो पश्च तरंग है ये अनुपस्थिति है, ये रहेगी। हाइगेंस इस बात को समझा नहीं पाया, तो वहां पर इस नियम की एक कमी भी थी। ठीक है बच्चों, और इसके बाद में हाइगेंस ने हमें यह भी बताया कि तरंगाग्र माध्यम में प्रकाश के वेग से गतिमान होता है और तरंगाग्र के किसी बिंदु पर खींचा गया अभिलंब प्रकाश संचरण की दिशा को व्यक्त करता है, जिसे प्रकाश किरण कहा जाता है। समझ में आई ना बात? हाइगेंस क्या बता रहे हैं बच्चों कि तरंगाग्र माध्यम में प्रकाश के वेग से गति कर रहा है और तरंगाग्र के किसी भी बिंदु पर खींचा गया अभिलंब प्रकाश संचरण की दिशा को व्यक्त कर रहा है। अगर ये बच्चों एक क्या है, ये क्या है, ये तरंगाग्र है, इसके अगर हम क्या करेंगे बच्चों, अभिलंब खींचेंगे, इससे, इस तरंगाग्र से अभिलंब खींचेंगे तो ये दिशा किसकी होगी, ये दिशा होगी प्रकाश संचरण की दिशा, प्रकाश संचरण की दिशा। ठीक है बच्चों, प्रकाश संचरण की दिशा। ये तो बना है बिल्कुल पास में, अगर यही बहुत दूर बनेगा, ये वाला तो पास में बना है तो कौन सा तरंगाग्र है बच्चों, गोलीय तरंगाग्र है। अगर ये बहुत दूरी पर बनेगा ना तो ये कौन सा हो जाएगा, तो ये कौन सा हो जाएगा बच्चों, प्लेन तरंगाग्र बनेगा। फिर ये कैसा बनेगा, प्लेन तरंगाग्र, बिल्कुल सीधे वाला बनेगा, कुछ इस तरीके से। दूर से देखने पर ये कुछ ऐसा, ऐसे वाला बनेगा बच्चों, कुछ ऐसे वाला, ठीक है, ये वाला, ये वाला।
ये जो है बिल्कुल सीधी रेखा है, ये वाली रेखा तो क्या है, ये प्राथमिक तरंगाग्र है। ये कौन सा है, ये प्राथमिक तरंगाग्र है। ये जो गोले हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों, ये द्वितीयक तरंगिकाएं हैं। और इनसे जो ये स्पर्श रेखा खींच दूं अगर मैं, तो ये जो है बच्चों वो क्या कहलाएगी, ए बी जो है, ये ए बी क्या कहलाएगी, ये द्वितीयक तरंगाग्र होगा, ये द्वितीयक तरंगाग्र होगा। और यहां पर एक पश्च तरंगाग्र भी होगा जिसे हाइगेंस ने अपने को गोली देने का प्रयास किया था, वो वाला भी यहां पर रहेगा। तो हाइगेन का द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत बच्चों आपने पढ़ लिया है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जिस अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।